लॉ ऑफ अट्रैक्शन। जी हाँ, बहुत दिन बाद जिज्जी आखिरकार इस पे आई है। वैसे इस बारे में जिज्जी पहले भी बात कर चुकी हैं, लेकिन इस बार ना काफ़ी दिनों बाद इस टॉपिक पे बात हुई है। और दर्शकों, जिज्जी लॉ ऑफ अट्रैक्शन से तब से जुड़ी है जब से मतलब हमारी जिज्जी की कोई पहचान नहीं थी, कोई जानता नहीं था, गांव तक वाले नहीं जानते थे, कंसीडर नहीं करते थे। फिर जब 2017 में यूट्यूब जिज्जी ने लॉन्च किया, बड़ी वाली जिज्जी ने इन लोगों को नाम दिलाया, पहचान दिलाया, एडिटिंग सिखाया, यूट्यूब का प्लेटफॉर्म दिया, वो हमने सोचा कि हम भी याद दिलाते रहें जिज्जी को, है ना, क्योंकि अब भाई इतना बड़ा एहसान बड़कन्नी जिज्जी का इन सब के ऊपर है, तो समय समय पे याद रखना बेहद ज़रूरी होता है। कहीं तुम भाई एहसान के नीचे से ऊपर उठे ना लगो। अब जिज्जी तो याद दिलाती रहती है, अब हम भी याद दिला दिया करेंगे, चाहे वो बग्गा हो चाहे इंडिपेंडेंट जिज्जी हो, है ना। खैर चलिए, लेकिन ये जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन है, इससे जिज्जी बहुत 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 दिनों पहले से जुड़ी हैं। और दीदी ने एक चीज़ शुरू करी जो वीडियो में, वो थी मम्मी। मम्मी नीचे है, मैं ऊपर हूँ, मम्मी नीचे चाय पियेंगी, मैं ऊपर पीऊँगी। मतलब इन दिनों हमारी दीदी का जो वीडियो का कंटेंट होता है, Chhoti didi का, वो मम्मी से शुरू होता है। वैसे बड़कन्नी का भी शुरू हुआ है। भाई साहब ऐसा देख कर ऐसा लग रहा है कि कोनो वहाँ देवदासिनी बनी पड़ी हुई है, साड़ी वाड़ी पहने। उसके बारे में बाद में बात करेंगे, अभी तो जो बात होगी वो लॉ ऑफ अट्रैक्शन। सुना है जिज्जी को कोई गंभीर बीमारी हो गई है डिस्क की। आए दैया रे दैया, दो ही एक्सरे देखे थे, है ना, शायद एक्सरे ही दिखा रही थी। खैर चलिए, आज का ये जो रंगारंग कार्यक्रम शुरू करते हैं ना, उसमें कुछ ऐसी चीज़ें होंगी जो जिज्जी की सोच को प्रदर्शित करेंगी। और एक चीज़ हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ मैं आपको बोल रही हूँ, ये जिज्जी ना ankush agnihotri का वीडियो देखने के बाद वीडियो बनाई है। हम्म, आप जब ये शुरू करती हैं, कौन सा ज्ञान वाली बातें, और इनकी बातों से पता चल जाता है कि भाई साहब ये कहाँ से एकदम द्रवित हैं, काहे इतना लो फील कर रही हैं। तो जी हाँ, हमारे कागजी जिज्जा का जो इस बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहता हूँ वाला वीडियो, और जो जिज्जा ने बोला कि कोई बात नहीं, हमने तो सोच समझ के डिसीजन लिया है, हमने अपनी ज़िंदगी इसलिए दांव पे लगाई है, है ना, तो मैं चार साल पाँच साल दस साल के लिए तैयार हूँ। <laughs> कहाँ जिज्जी डरा रही थी कि भाई नास पीटे अत्याचारी, तू जिस चीज़ में पड़ा है वहाँ पे ना मैं तुझे लंबा खींचने वाली हूँ। अब इनको ये नहीं पता था कि भाई साहब जीजा बोल देगा कि ठीक है कोई बात नहीं, it's okay, मुझे तो पता ही है कि तुम लोग क्या चाहते हो और किस चीज़ के अंतर्गत तुमने हमें यहाँ पर फंसाया है कि ज़्यादा से ज़्यादा तुम मेरा टाइम वेस्ट करो। हम्म, तो उसके लिए मैं तैयार हूँ, यहाँ से भी और यहाँ से भी और इससे भी, क्योंकि वो तो खर्च होना ही होना है, है ना। तो ये सारी चीज़ें अब आप सबको पता है। जिज्जी एकदम उनके थोपड़े पे दिख रहा था, एकदम द्रवित हो रही थी। हालांकि थर्टी एट मिनट जिज्जी बहुत होता है। तुम लोग तो लग रहा है कि साला वेब सीरीज बनाने लगे हो। हम्म, ठीक है यार, बीस पच्चीस मिनट बहुत है, अड़तीस मिनट मतलब कुछ छः मिनट कम है, बारह बारह मिनट और ऐड कर देती हूँ, हैं तो फिर ठीक है, आराम से लोग कई ब्रेक लगाए लगाए देखते हैं एक दो चार दिन में। खैर दीदी की जो बात होती है वो उसकी जो शुरुआत होती है मेच्योरिटी से शुरुआत होती है। दीदी का कहना है उसने अपनी सारी जिंदगानी कहानी यूट्यूब पे बता रखी है, सब लोग जानते हैं। और मैं अब ये दावे के साथ कह सकती हूँ कि मेरे अंदर बहुत सारे बदलाव आ चुके हैं जो इतनी सारी ज़िंदगी मैंने जी है। अरे दीदी, ये बदलाव तभी क्यों आते हैं जब या तो कोई तुमको बोल बच्चन सुनाता है या फिर तुम्हारे कागजी पति की तरफ से जवाब आता है। मतलब भाई अभी तुम उनसे क्या उम्मीद कर रही थी कि इतना सब कुछ होने के बावजूद तुमने उनके साथ कहाँ नहीं करा, केस से लेके जितना भी है, बदनामी से लेके केस से लेके गाली गलौज से लेके टोंटबाजी से लेके, उसके बाद भी तुम यार उम्मीद कैसे कर लेती हो कि ना जी उस इंसान को तो ना भाई प्यार मोहब्बत से भरे रहना चाहिए, हरदम वो मुझ पे प्यार उड़ेलता रहे। आज तक हमको समझ नहीं आए कि दीदी इतना ज़्यादा सोच कैसे लेती है। भाई खुद तो डसने के लिए तैयार है, जब देखो तब बेकरार है, एक सिंगल मौका भी नहीं छोड़ती है, हैं? लेकिन उधर से हमेशा यही उम्मीद करती हैं प्यार भरा दिल, जिज्जे का प्यार भरा दिल रहे। आप लोग मुझे एक कमेंट ज़रूर करिएगा इस बात का यहाँ पर क्या मतलब है। मैंने अपने आप में बहुत ज़्यादा इम्प्रूव किया है, इतने ज़्यादा इम्प्रूवमेंट लाए हैं ताकि मुझे ज़िंदगी में जाके आगे रिग्रेट ना हो। मैं अब जो टाइम देती हूँ अपने लिए देती हूँ, अपने घर परिवार के लिए, लोगों के लिए देती हूँ, ताकि मुझे कोई आगे जाके रिग्रेट ना हो। समझ में आया मतलब इसका यहाँ पर क्या तात्पर्य है? इससे पहले ही अपने घर वालों को पर ध्यान नहीं देती थी या फिर भाई इनके अंदर कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ था। मतलब यार कभी-कभी तो लगता है कि भाई जिज्जी जो कहना चाह रही हैं सीधे सीधे शब्दों में कह दो कि भाई हमने जो डिसीज़न लिया था वो गलत लिया था तुमसे प्यार मोहब्बत करके, काश कि उस टाइम हमने डिसीज़न यूँ ना लिया होता प्यार मोहब्बत वाला तो मेरी कहानी कुछ और होती, है ना। प्यार मोहब्बत में पड़ के हमने घर वालों के विरोध जाके, सबसे ज़्यादा मुझे लगता है इनको बड़ी जीजी सुनाती होंगी कि देख लिया अपने कर्मों का नतीजा है, बहुत प्यार की दीवानी बनी थी। अरे तुम्हारे कागजी जीजा कोई पीएचडी होल्डर ढूंढ देते या कुछ पढ़ा लिखा बुद्धिजीवी समाज का, लेकिन उस टाइम तो तुमको दिल्ली वाले भैया को नीचा दिखाना था तो पकड़ लिया ना, कहीं सा आदमी निकला है।
हमने अपनी गलतियों से सीखा है। दीदी ने बहुत सारी गलतियाँ करी हैं। तो ये जो गलतियों वाला लेक्चर है ये अपने आप में नहीं आया। ऐसा नहीं कि जिज्जी को लग रहा है कि हाँ उन्होंने गलती करी है। ना जी ना, ये तो भगवान की आंखों में आंखें डाल के बोल दें, हाँ गलती और मैं, ना जी ना, गलती तो तुमने करी उस कागजी इंसान को इस धरती पे ला के बना के, दिल्ली वाले भैया को ला के बना के, हैं, और मैं गलती नहीं हूँ। जब तुमने गलतियाँ भेजी तो मेरी ज़िंदगी में गलतियाँ हो गई। <laughs> ऐसा ही लगता है मुझे कई बार। और सबसे ज़्यादा इनको सेल्फ रियलाइजेशन मम्मी जी तो कम कराती हैं, झूठ की दीवानी ज़्यादा कराती हैं कि देख लिया आज ऐसे बोल रहा है, क्यों बोल रहा है, हम सबको क्यों सुनना पड़ रहा है, सिर्फ तेरी वजह से। काश कि तूने प्यार मोहब्बत में पड़ के ये सब ना किया होता। हुँ? तो ये सारी चीज़ें जो बार बार सेल्फ रियलाइजेशन होती हैं, कभी तीस मिनट का, कभी अड़तीस मिनट का, कभी सत्तावन मिनट का, कभी पैंतालीस मिनट का जो एपिसोड आता है, उसका श्रेय पूरा पूरा झूठ की दीवानी को जाता है। ये जो शब्द निकल रहे हैं ज़रूर इनके हैं। आप में से कितने लोग मेरी इस बात से एग्री करते हैं कि इनको जो सेल्फ रियलाइजेशन होता है वो लेक्चर टॉन्ट सुनने के बाद होता है, और वो लेक्चर वो टॉन्ट झूठ की दीवानी का होता है। इसके अलावा हमारी जीजी अपनी ज़िंदगी को जी रही होती है। यार एक चीज़ है, झूठ की दीवानी को खुद नहीं पसंद है कि कोई उसकी लाइफ में अड़ंगे लगावे, है ना, कोई उसको जीना सिखावे, कोई उसके लाइफ के रूल्स बनावे, लेकिन वो सबके ऊपर हावी होती रहती है। छोटी के अंदर इतनी बुद्धि नहीं है कि मेरी गलतियां, है ना, मेरे फॉल्ट्स हैं, कोई बात नहीं मैंने करे, आखिरकार मैं जैसे ज़िंदगी जीना चाहती थी मैंने वैसे जिया है। लेकिन ये सब चीज़ छोटी नहीं कह सकती। क्यों? क्योंकि भाई बड़ी जीजी को वो सारी चीज़ें गलती लगती हैं, और इस घर का अगर कोई मेच्योर, सबसे मेच्योर और रिस्पॉन्सिबल इंसान है, क्योंकि उसने मम्मी के कंधे से कंधे लड़ा के इनके जो है कठिन समय में साथ दिया है। हालांकि उस टाइम ये खुद छोटी थी, है ना, लेकिन भाई अब इन्होंने माना है, मम्मी ने एक बनाया है यहाँ पर जो बात रखी है कि झूठ की दीवानी ने हमेशा मम्मी का सहयोग किया है, बाकी के सारे के सारे छोटे थे, तो उस घर की मुखिया झूठ की दीवानी ही कहलाती हैं। वो जिसकी भी गलती बताती हैं वो गलत है, चाहे वो हो या ना हो, वो खुद की नज़रों में गलत हो या ना हो, समाज की नज़रों में गलत हो या ना हो, अगर झूठ की दीवानी के नज़रों में गलत है तो भाई ना उसको गलत ही कहा जाएगा। इस चीज़ को आप कितना एग्री करते हो? इस घर में चाहे जितने भी लोग हों, वो बात दूसरी है कि बग्गा उन सारी चीज़ों को नहीं मानता है, क्योंकि बग्गा के ऊपर भी हावी होने की कोशिश करती हैं, लेकिन कई बार मम्मी के मुंह से निकलता है दुखड़ा कि हमारी बात तो कोनो सुनता ही नहीं, सब अपने अपने मन का करते हैं। एक बार मम्मी जी झूठ की दीवानी के गले लग गए, गाड़ी में ही चिहाड़ चिहाड़ के रोई थी। उस टाइम अपना दुखड़ा मम्मी जी ने व्यक्त करा था कि दोनों में से कोनो हमारा नहीं सुनता है। हुँ?
ऑन कैमरा वीडियो में हमने ये देखा है। तो इससे स्पष्ट होता है, अब बग्गे को भी कल को अगर बग्गी इसे दब के न रहे, कुछ इनको आंसर कर दे, कुछ रिप्लाई कर दे, तो बग्गे को भी बताया जाएगा, देख तेरी गलती का नतीजा कैसे पटर पटर बोल रहा है, तूने अपने मन से किया था ना, जिज्जे को फोटो भिजवाया था ना। अब तो बग्गे और बग्गे ने लव स्टोरी में एक्सेप्ट भी कर लिया है कि जिज्जा के द्वारा भी स्टैंप लगा है बग्गी के द्वारा, बग्गी के एक्सेप्ट पे, है ना, कि बग्गी को हमने एक्सेप्टेंस दे दी है, बग्गी सोहनी है, बग्गी का बैकग्राउंड अच्छा है, बग्गी के पापा के बटुआ में पैसा है, हैं? ये सारी चीज़ें देखने के बाद बग्गी को सही जीवन साथी मिला है। तो अब पार्ट टू में देखते हैं आगे क्या होगा, कौन सी मनगढ़ंत कहानी आएगी। फ़िलहाल तो हम लोग बात कर रहे हैं झूठ की दीवानी और हमारी छोटी जीजी पर। छोटी जीजी के जो मेच्योरिटी भरा संदेश दिया जा रहा था ना, हम्म, उसके पीछे उनके पति का जो लास्ट वाला वीडियो है वो है। दीदी की ज़िंदगी में लोगों की ब्लेसिंग काम कर रही हैं। उनका कहना है कि मैं कहाँ से कहाँ निकल गया हूँ, मैं सोचती रहती थी, रोती रहती थी, मेरी ज़िंदगी में ये क्या हो गया। जीजी आपने नहीं किया अपनी ज़िंदगी में, पड़ोसी ने किया, गांव वाले ने किया, या किसने किया? इस ज़िंदगी का सिलेक्शन आपने किया। अब ना ये गोलमोल बातें बनाना बंद करो, हैं। इनका एक चीज़ और कहना था कि भाई अब मैं तैयार होने लगी हूँ, शायद अब मैं पहले जैसी हो पाऊँ। तैयार होने से पहले जैसी का क्या संबंध है? क्या सब कुछ तैयार होना ही है? दिल से पहले जैसी बनोगी, दिमाग से, सोच से? बोलो। जिस तरीके से तुम निश्चल थी, जिस प्रकार से तुम्हारे अंदर किसी प्रकार का बनावटीपन नहीं था, किसी प्रकार का तुम्हारे अंदर कुछ षड्यंत्र नहीं था, वैसा बन पाओगे? सिर्फ तैयार होने से पहले जैसे नहीं बन पाते हैं दीदी। हो सकता है मेरी आवाज़ थोड़ा <coughs> आज अजीब सी निकल रही हो क्योंकि मेरा गला है ख़राब, तो उम्मीद करते हैं आप इस चीज़ से काम चला लेंगे। अब मुझे बोलने में थोड़ी सी समस्या हो रही है, तो हो सकता है आप लोगों को मेरी आवाज़ अजीब सी लग रही हो। पहले जैसे करने की मैं भी कोशिश <laughs> कर रही हूँ, उसके लिए मुझे मेडिसिन लेना पड़ेगा। तैयार होने से कतई कुछ नहीं होगा। रात में भी मेडिसिन ली थी, काढ़ा भी पिया है, अब पता नहीं साला क्या नुकसान कर गया। फिलहाल देखते हैं। हम्म, तो मैं पहले जैसी एक दो दिन में हो जाऊंगी आवाज़ से। हम्म <laughs> हमारी जीजी। हाँ, और ये सर्टेन एज जो आपको बहुत कुछ समझा रही है, काश कि ये एज आपको पहले समझाई होती है ना, कि अब आपको कोई बुरा बोल रहा है, भला बोल रहा है, अच्छा बोल रहा है, आप समझते हो कि इसकी भी कोई मजबूरी होगी, तभी तो ये मुझे बुरा बोल रहा है। आपको बैड फील ही नहीं होता है। अब आपको ज़िंदगी समझ आई है, मतलब यार, इससे पहले जिज्जी को ज़िंदगी समझ में नहीं आई थी, अब इनको ज़िंदगी के ऊपर नीचे चढ़ाव बढ़ाव हैं, सबको अपने जैसा समझने लगी हैं। किसी से कोई इनको गिला शिकवा शिकायत नहीं है। तो ज़्यादा दूर नहीं जाते जीजी, आपके ही घर में बात कर लेते हैं। आपके घर में एक नई लड़की आई है जिसका नाम है दुपट्टा, है। वो लड़की के साथ आप बहुत अच्छे से रहती हैं, तरीके से आपका ईगो हर्ट होता है, उसे बोलना तक बंद कर देती हैं, उसका नाम लेना तक बंद कर देती हैं। फिर बेचारी वो मेहनत मशक्क़त करके आपको मनाती है, दीदी दीदी करके आगे पीछे लगी रहती है, तब जाके आपके जो रूठे देवता हैं वो मानते हैं। तो हम दूसरों के लिए कैसे मान लें कि आपके बोल बच्चन सुधर गए हैं? आप दूसरों को अपने जैसा समझती हैं। एक लाइफ, एक सर्टेन लाइफ के बाद एक जो आपने टाइम जिया है, मैच्योरिटी अब आ गई है, तो आपकी भाभी के साथ आपकी मैच्योरिटी क्यों नहीं दिखती? छोटी छोटी बात पे आप मुंह फुला लेती हैं, उसका नाम तक लेना बंद कर देती हैं। ये तो ऐसे लगता है जैसे दस साल के लड़के होते हैं या बच्चे बच्चे जो भी खेलने कूदने में एक दोस्ती रखते हैं पड़ोस के बच्चों से, और एकदम से उसका कोई खिलौना तोड़ दे या फिर किसी से चिढ़न हो जाए तो उससे हम कन्नी काटने लगते हैं। बिल्कुल दस साल के बच्चे जैसा आप बर्ताव करते हैं दुपट्टा के साथ, एकदम से मुंह सुझाए लेती हैं। फिर जब लगता है भाई मनाती है रूठे हुए देवी को, तब जाके उसका नाम लेना शुरू करती हैं। जैसा कि कल ग्रॉसरी वाले वीडियो में आपने बहुत बग्गी बग्गी किया है, अदरवाइज आपके मुंह से ना बग्गी का नाम नहीं निकलता है। तो ये मैच्योरिटी है। <laughs> I am sorry, पर ये मैच्योरिटी नहीं कहलाती है। आप अपनी ही बातों में ना क्यों पकड़ी जाती हैं? कितनी बार हमने आपको बताया है, जब आप अपने आप को इतना नहीं ज़्यादा जानती हैं जितना रिएक्शन वाले अब आपकी रग रग को पहचान चुके हैं। कब आपका मुंह सूजा होता है, कब आप दुपट्टा के गुणगान करती हैं। हुँ? कोई यहाँ छोटा बच्चा नहीं है। आप अपने आप को गलतफहमी का शिकार बना सकते हैं टरू वालों को, लेकिन बाकियों को नहीं। ये मैच्योरिटी कितने दिन के लिए है आप सबको पता है। मैं सिचुएशन से डील कर लेती हूँ, लोगों से डील कर लेती हूँ, कैसे बात करना है, कैसे क्या करना है। मतलब सीरियसली आज इनसे सीखना पड़ रहा है टरू वालन का। हम लोग तो जानते ही कि सब ज्ञान की बातें हैं। हम्म, अनुभव ज़िंदगी से सीखना होता है, नॉलेज ज़िंदगी से मिलता है। आज वो जिज्जी के ज़िंदगी में टाइम आ गया है जब वो पीछे मुड़ के नहीं देखती हैं। सीरियसली वो जो डाइवोर्स वाली कहानी जो पिछले दिनों में तुमने बताई है, अगर आपने पीछे मुड़ के नहीं देखा होता, अच्छा अच्छा वो पीछे मुड़ के आपने सिर्फ डॉलर के लिए देखा होगा। I am so sorry, मैं तो भूल गई थी। अब तो आपको ज़िंदगी ने अनुभव दे दिया है, है ना? पहले आपको ज़िंदगी ने अंकुश दिया था, दिल्ली वाले भैया दिया था, अब अनुभव दे दिया। चलिए ये अनुभव काश कि आपको काम आए, ताकि आप भाई ज़िंदगी में पलट के ना देखें। पर देखते हैं आप ये कब तक पलट के नहीं देखेंगे, हैं? कितने दिन, क्योंकि एक दिन या दो दिन उसके बाद फिर से आपका शुरू हो जाएगा वही रोना। फिर बहुत सारा लेक्चर देने के बाद जी अपना खाना पानी ब्रेकफास्ट लंच करती हैं, है ना? सारी बातें होने के बाद एच एन एम का पजामा पहन के ऊपर चढ़ा के सफाई करती हैं और उसके बाद सैर करने नीचे आती हैं। अब शेर व शायरी वाली सैर नहीं, वो सैर दूसरी वॉक करने वाली। पाँच किलोमीटर अभी नहीं हो पाती है, चार किलोमीटर हो जाती है। लेकिन ये बहुत अच्छा है अपने माइंड को फ्रेश रखने के लिए। अपने सैर के साथ साथ बच्चे को भी सैर करा रही होती हैं, क्योंकि बैकग्राउंड से बच्चे की आवाज़ आ रही होती है। इसके अलावा हमारी जिज्जी ने आज थोड़ा सा लिपाई और पोताई भी करी है कि भाई पुराने वाले उसमें आना है। मतलब भाई कोई फेस फेस मास्क था या कोई लेप उप था जो अपने मुंह पे लगाई थी, मुझे तो बनाना लग रहा था। फ़िलहाल हमारी जिज्जी आ चुकी है, पहल कर चुकी है। अरे कहाँ भाग रहे हैं, मतलब ये हो भाग रहा है, कह रहा हम भी लेप लगाएंगे। चलो कम से कम रुक गया। फिर बहुत सारी बकवास भाई साहब, जो स्मार्ट बाजार गई थी वहाँ सामान छः किलो का पैक, दो किलो का पैक, कुलचे उलचे खाना, उसके बाद अपनी बीमारी पे आना। दीदी के एक अंगूठे में जान है, दूसरे अंगूठे में जान नहीं है। जी हाँ, मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ। दीदी ने बाकायदा अपने अंगूठों का गला दबाए के दिखाया कि देख लो, एक अंगूठे में जान है और एक अंगूठे में मेरी बिल्कुल जान नहीं है। दो एक्सरे थे, उनको घुमाए फिराए के दिखाए के सर्वाइकल की इशू बताए रही हैं कि डॉक्टर ने बताया है दवाइयाँ बहुत हाई डोज की हैं, तो अगर ज़्यादा पूरी खाने से चक्कर आवे तो आधी पे आ जाओ, हैं, ऐसा कुछ बताया गया। जिज्जी के लिए अब बड़ा कठिन टास्क आ गया है, बच्चा संभालना, सर्वाइकल संभालना, अब भाई अपनी दवाइयाँ भी संभालना। चक्कर आने के बाद कैसे क्या करेंगी, मतलब काम कैसे होगा। इतना ही नहीं, सारे पेपर भी दिखाए गए हैं, डॉक्टर जहाँ पे नाम लिखे हैं, क्या क्या समस्याएं लिखी हैं, सारी मेडिसिन दिखाई। क्या लिखा था, रात में खाना, दिन में खाना, दोपहर, और वो सारी चीज़ें। उसके बाद फिर राशन पे आ जाती हैं। बाल्टी तेरह लीटर की है, एक पच्चीस लीटर की है। इन सारी बातों का था सार अड़तीस मिनट में। तमाम लोग भाई नहीं देख पाए होंगे, किसी तरीके से हमने भी इस कर कर के देखा है, क्योंकि अड़तीस मिनट बहुत ज़्यादा होता है, इतना लंबा तो कोई नहीं देखेगा। दीदी दो पार्ट में बनाए दी होती, जो एक कम जोड़ के दिखाई दूँ, मतलब एडिटिंग के नाम पे तो कुछ होता नहीं, उस फिर भी इनको बनाने में नानी याद आती। खैर चलो, अभी के लिए इतना ही। अब दीदी एक नई समस्या से ग्रसित हो गई है, देखते हैं अब इनकी मैच्योरिटी कितने दिन तक रहती है।